Hello friends, I am Dr Pankaj और आज इस वीडियो में हम कुछ एनसीईआरटी बेस्ड जो इम्पोर्टेंट MCQs हैं Human reproduction के, उनको डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारा एक फेसबुक ग्रुप है जो कि NEET UG GURU के नाम से है, आप चाहें तो उसको ज्वाइन कर सकते हैं for latest information and MCQs। तो देखिए, एनसीईआरटी में क्या ना, हम एनसीईआरटी जो किताब है उसकी किसी भी लाइन को हम नहीं छोड़ सकते। अगर उसकी किसी भी लाइन में कुछ लिखा है तो वो हमें ज़रूर याद होना चाहिए और हमको, हमें ये लेके चलना चाहिए कि उसमें से कोई भी एमसीक्यू आ सकता है, क्योंकि एनसीईआरटी जो है ना वो एकदम मिनिमम कोर्स है, वो तो आपको आना ही चाहिए। उससे बाहर जो आता है उसका तो चलो कोई बात नहीं, पर अगर एनसीईआरटी में से कुछ आया और वो अगर आपको नहीं आता है तो वो बहुत बड़ा इशू है। तो जैसे आपको लगेगा एक लाइन एक वहाँ पे है कि what is the width of testis, ये एनसीईआरटी के अंदर दिया हुआ है कि भी के टेस्टिस जो होता है उसकी विड्थ कितनी होती है। तो जो टेस्टिस की जो विड्थ जो एनसीईआरटी में दी है वो है टू टू थ्री सेंटीमीटर। तो आपको पता होना चाहिए कि जो ह्यूमन टेस्टिस होता है उसकी एक एडल्ट टेस्टिस की जो विड्थ होती है वो टू टू थ्री सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट एमसीक्यू है कि what is the length of the testis, ये भी एनसीईआरटी के अंदर दिया हुआ है कि लेंथ क्या होती है टेस्टिस की। तो जो टेस्टिस की जो लेंथ होती है वो होती है फोर टू फाइव सेंटीमीटर। तो आपको पता होना चाहिए कि भाई विड्थ होती है टू टू थ्री सेंटीमीटर और जो आपकी लेंथ होती है four to five centimetre. Next है शेप ऑफ the testis क्या कैसी होती है। तो जो ह्यूमन टेस्टिस होता है उसकी जो शेप होती है, क्या वो राउंड होती है या वो पियर शेप्ड होती है, बनाना शेप्ड या ओवल। तो जो ह्यूमन टेस्टिस है उसकी जो शेप होती है वो ओवल होती है, ओवल शेप का होता है ह्यूमन टेस्टिस। तो आंसर होगा इसमें डी। नेक्स्ट is, सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्पर्म्स आर प्रोड्यूस्ड इन। तो ह्यूमंस के अंदर स्पर्म्स का प्रोडक्शन क्या होता है? पहला ऑप्शन है प्रोस्टेट, दूसरा epididymis, rete testis and seminiferous tubule. तो इसका आंसर आपको टिप ऑफ the tongue होना चाहिए। इसका आंसर होता है seminiferous tubule. Seminiferous tubule human testis के अंदर होती है जिसमें कि स्पर्म्स का प्रोडक्शन होता है। तो देखिए एक, एक बार हम इसका टेस्टिस का डायग्राम देख लेते हैं। ये टेस्टिस होता है, तो टेस्टिस जो हमने पढ़ा ओवल शेप्ड होता है, ओके, जैसा अंडाकार उसकी शेप होती है। अच्छा, टेस्टिस के अंदर कुछ सेगमेंट्स बने होते हैं, फ्रेगमेंट्स, तो उनको हम लोग बोलते हैं लोब्यूल्स। तो जो टेस्टिस जो होता है वो डिफरेंट लोब्यूल्स में डिवाइड होता है और हर एक लोब्यूल के अंदर क्या होती है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होती हैं। इन्हीं सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर आपका स्पर्म्स का प्रोडक्शन होता है। अच्छा, इस जो आपका जो टेस्टिस होता है उसकी आउटर कवरिंग को बोलते हैं ट्यूनिका एल्बुजेनिया। ओके, अब एक आपको ना एक सीक्वेंस याद होना चाहिए कि सबसे पहले लोब्यूल्स होता है, लोब्यूल्स के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होती हैं, फिर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल मिल के बनाती हैं रेटे टेस्टिस, रेटे टेस्टिस के बाद बनता है इफरेंट डक्ट्यूल या इसको बोलते हैं वास इफरेंशिया। ओके, वास इफरेंशिया के बाद आती है एपिडिडाइमिस, और एपिडिडाइमिस के दो पार्ट होते हैं, हेड, ये ऊपर वाला हेड होता है और नीचे वाली टेल होती है। तो कभी भी कोई क्वेश्चन पूछता है कि एपिडिडाइमिस के कितने पार्ट होते हैं, तो उसमें सॉरी उसमें बॉडी भी होती है, बट आपको हेड, टेल एंड बॉडी ये तीन पार्ट पता, ये आपको पता होने चाहिए। उसके बाद जो एपिडिडाइमिस होती है वो कंटिन्यू करती है ऐसा वास डिफरेंस।
या इसको बोलते हैं वास डिफरेंशिया। तो ये जो ये सीक्वेंस आपको पता होना चाहिए कि पहले लोब्यूल आया, लोब्यूल के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स आई, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल पहले lobule, seminiferous tubule, seminiferous tubule के बाद रेटे टेस्टिस, रेटे टेस्टिस के बाद आएगा आपका वास इफ्रेंशिया या इफरेंट डक्ट्यूल, उसके बाद आएगी एपिडिडाइमिस और एंड में आएगा आपका वास डिफरेंस। तो ये जो सीक्वेंस है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, आपको पता होना चाहिए। ये एक कट सेक्शन है, ओके। तो कट सेक्शन क्या होता है कि सपोज करो अगर यहाँ टेस्टिस है आपका, अगर आप इसको यहाँ से कट कर दो तो जो कट करने पे जब आप माइक्रोस्कोप में देखोगे तब कैसा दिखेगा, ये वो सेक्शन है। तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर कौन कौन सी सेल्स होती हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो होती है उनके अंदर ये सर्टोली सेल, सर्टोली सेल होती है। उसके बाद ये जो पिंक वाला पार्ट है इसके अंदर होती है इंटरस्टिशियल सेल, और एक होती है स्पर्मेटोगोनिया। और ये जो स्पर्मेटोगोनिया होती हैं इनसे बनते हैं आपके स्पर्मेटोजोआ या जिनको आप स्पर्म्स बोलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है number of testicular lobules in each testis. तो हमने कुछ देर पहले पढ़ा था कि जो टेस्टिस होता है वो लोब्यूल्स में डिवाइड होता है। तो ये बोल रहे हैं कि एक लोब्यूल के अंदर कितने, सॉरी एक टेस्टिस के अंदर कितने लोब्यूल्स होते हैं, तो उसका आंसर होता है 250। ओके, तो एक टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर 250, सॉरी एक टेस्टिस के अंदर 250 लोब्यूल्स होते हैं। अब अगर कोई ये क्वेश्चन दूसरे तरीके से पूछा जा सकता है, जैसे कि एक इंसान के अंदर टेस्टिस में कितने लोब्यूल्स होते हैं, तो जब उसने स्पेसिफाई नहीं किया कि वो एक टेस्टिस के अंदर बोल रहा है या दो टेस्टिस के अंदर बोल रहा है, उसका बोलना है कि total number of total number of lobules in a human being, तो वो हो जाएगा आंसर 500, क्योंकि यहाँ हमें दोनों टेस्टिस काउंट करने पड़ेंगे। तो आपको क्वेश्चन की लैंग्वेज को समझना बहुत ज़रूरी है। जैसे यहाँ पे इन्होंने स्पेसिफिकली पूछा है number of testicular lobules in each testis, तो वो होते हैं आपके 250। तो एक टेस्टिस में हो गए 250 लोब्यूल, तो दो टेस्टिस में हो जाएंगे 500 लोब्यूल्स। तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है each testicular lobule contain how many highly coiled seminiferous tubule. Okay, हमने उस डायग्राम में देखा था कि जो लोब्यूल्स होते हैं उसके अंदर क्या होती है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होती हैं, और ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होती हैं कॉइल्ड स्ट्रक्चर होती हैं। तो एक टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर कितनी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होती हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका आंसर होता है 1 2 3, मतलब कि एक टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर लगभग 1 से 3 तक सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होती हैं। तो ये आपको एमसीक्यू पता होना चाहिए, बिल्कुल भी ये MCQs रॉन्ग नहीं होने चाहिए। नेक्स्ट एमसीक्यू है male germ cells are also known as, मतलब कि मेल जर्म सेल्स जिनसे कि स्पर्मेटोजोआ बनते हैं या स्पर्म बनते हैं उनको क्या बोलते हैं। तो देखिए ऊगोनिया जो होता है वो फीमेल के अंदर होती है। ओके, ऊगोनिया से मेल जर्म सेल्स जो है, मतलब मेल जर्म सेल वो नहीं होती। सर्टोली सेल भी ये जर्म सेल नहीं होती। अब कभी कभी बच्चों को डाउट होता है दो चीज में, स्पर्मेटोगोनिया एंड स्पर्मेटोसाइट। तो देखिए जो मेल जर्म सेल होती है उसको बोलते हैं स्पर्मेटोगोनिया और फीमेल जर्म सेल को बोलते हैं ऊगोनिया। तो जो जर्म सेल होती है उसमें गोनिया लगा होता है, तो स्पर्मेटोगोनिया जो होती है वो मेल जर्म सेल होती है। ओके, तो ये एक आपका ये कट सेक्शन है जो टेस्टिकुलर लोब्यूल का, तो उसके अंदर मैंने एक स्पर्मेटोगोनिया सेल्स होती हैं, सर्टोली सेल्स होती हैं, ओके, उसके बाद इंटरस्टिशियल सेल्स होती हैं जिनको लेडिक सेल बोलते हैं, ओके, और बीच में ये ल्यूमेन होता है। तो ये स्ट्रक्चर आपको पता होना चाहिए कि आपका जो कट सेक्शन होता है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल का, उसमें कौन कौन से सेल्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, compartment of testis are also called. तो थोड़ी देर पहले ही हमने डिस्कस किया था कि टेस्टिस के अंदर जो जो डिफरेंट कंपार्टमेंट होते हैं उनको बोलते हैं टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। तो यहाँ पे कंफ्यूजन होता है कि टेस्टिकुलर लोब्स और लोब्यूल्स में, तो हमेशा याद रखना है इसका आंसर होगा टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। लोब्यूल्स होते हैं ना कि लोब्स। ओके, तो आंसर हो जाएगा बी। तो ये वीडियो बनाने का मकसद बस इतना ही है कि आप लोग का एक ओरिएंटेशन बन सके कि किस तरीके से MCQs आते हैं और कैसे उन्हें सॉल्व किया जाए। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप एनसीईआरटी बुक को अच्छे से पढ़िए क्योंकि वो मिनिमम बुक है। Okay, so thanks for watching my video.